क्लियर है, ओके। चलिए अब एक वर्ड होता है breakeven point, जिसको शॉर्ट फॉर्म में बी ई पी कह देते हैं, break even point. इसकी हिंदी में अगर मैं अपने लैंग्वेज में लिखूं, मैं अगर इसको लिखूं तो इसका मतलब जहां प्रॉफिट या लॉस नहीं होता है, वो जगह जहां व्यापारी को, जहां बिजनेसमैन को ना तो प्रॉफिट हो ना तो लॉस हो, उसको बोलते हैं break even point. क्या बोलेंगे उसको? Break even point. अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना। अगर मान लो मेरा सेल्स, सेल्स मेरा एक हजार है और मेरा फिक्स कॉस्ट है, या मैं, मैं आपसे पूछूं वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट, सारी चीजें दे रहा हूं, आप मुझे जवाब दीजिएगा। वेरिएबल कॉस्ट आठ सौ है, फिक्स कॉस्ट एक सौ है, तो मुझे जवाब दीजिए कि आपका प्रॉफिट क्या है। यहां पे प्रॉफिट क्या है बताइए, क्या प्रॉफिट है यहां पे, प्रॉफिट क्या है बताइए, प्रॉफिट क्या है यहां पे? सौ रुपए। सभी ने जवाब दिया सर इतने बच्चों वाला सवाल है, टीसी माइनस सेल्स तो सौ रुपए। चलो थोड़ा मुश्किल सवाल करें। मेरा सेल्स हजार है, वीसी मेरा आठ सौ है और फिक्स कॉस्ट मेरा दो सौ है, फिक्स कॉस्ट मेरा दो सौ है। अब बताइए मेरा प्रॉफिट क्या है, बताइए मेरा प्रॉफिट क्या है, प्रॉफिट क्या है? जीरो है। ईशान आपने नाइन बता दिया, गलती से नाइन टाइप हो गया, जीरो, बिल्कुल ये जीरो है। तो इस जगह पे मेरे को प्रॉफिट हुआ ही नहीं। अब बताना मुझे, मेरा एक हजार है और मेरा ये आठ सौ है और फिक्स कॉस्ट मेरा तीन सौ है। अब बताओ मेरे पास क्या है, अब बताओ मेरे पास क्या है, प्रॉफिट कितना है या फिर लॉस है। चलो लॉस होगा या प्रॉफिट, लॉस हंड्रेड रुपीज। अब मैं आपको बिजनेस करने को बोलूं, अगर मैं आपको बोलता हूं कि आपको बिजनेस करना है, ठीक है, आपको क्या करना है, बिजनेस करना है, तो ये वाला सिचुएशन जो है आपके सामने, ये वाला सिचुएशन, क्या इस वाले सिचुएशन में अपने बिजनेस को आप करेंगे या फिर नहीं करेंगे? इस वाले सिचुएशन में अपने बिजनेस को आप कंटिन्यू रखेंगे। सर क्यों रखेंगे कंटिन्यू? क्योंकि यहाँ पे आपको प्रॉफिट हो रहा है और बिजनेस ही प्रॉफिट के लिए किया है। तो इस वाले सिचुएशन में नंबर वन में आप अपने बिजनेस को करेंगे, यस, कंटिन्यू रखेंगे। इस वाले सिचुएशन में क्या आप बिजनेस को कंटिन्यू रखोगे या नहीं रखोगे? आप इस वाले बिजनेस सिचुएशन में क्या बिजनेस को कंटिन्यू रखोगे या नहीं रखोगे? तो मिक्स सा आंसर आ सकता है, सर नहीं भी रखेंगे क्योंकि प्रॉफिट ही नहीं हो रहा, और कुछ बच्चे बोलेंगे सर रख लेंगे, आज नहीं हुआ तो कल तो हो ही जाएगा प्रॉफिट। तो लास्ट उम्मीद तक अगर मैं बोलूं तो इसके अंदर हमें रखना चाहिए, शुड बी। मैं ये नहीं बोल रहा कि भैया रखेगा, मैं ये कह रहा हूं जैसे बच्चों ने मे भी जवाब दिया, यस भी बोला, तो इस वाले में रखना चाहिए क्योंकि एक, एक उम्मीद रहेगी कि क्या पता हम इसके अंदर, मान लेते हैं आप एग्जाम में जैसे पेपर देने जाते हो तो आपको अगर चार क्वेश्चंस आते हो तो आप उम्मीद में चलते हो कि चल यार पेपर दे के आते हैं, चार क्वेश्चन होगा पास हो जाएंगे, या तीन क्वेश्चन आते हैं तो चल पास हो जाएंगे, इतने चैप्टर आते हैं, तो वो क्या है आपका मे बी, लेकिन हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती। सेम यहाँ पे आप उम्मीद में हो कि आज नहीं तो कल प्रॉफिट आएगा, यानी आपने कहा सर इस वाले सिचुएशन में बिजनेस चालू रखो और इस वाले में रखो। क्या इस वाले सिचुएशन में चालू रखोगे बिजनेस आप थर्ड वाले में? तो आप बड़ा बड़ा बोलोगे सर नो नो नो, इस वाले सिचुएशन में नहीं रखेंगे, नो नो नो, आप सिंपल बोलोगे नो, तो इस वाले सिचुएशन में आप नहीं रखोगे, सिंपल। तो जो ये वाला सिचुएशन है जहां पे प्रॉफिट या लॉस नहीं होता, तो इसको बोलेंगे हम, ये वाला जो सिचुएशन है इसको बोलेंगे, यहां पे सेल्स, ये जो है इस सेल्स का नाम होगा breakeven point कह लो या फिर कह लो ब्रेक इवन सेल्स कह लो, दोनों भी कह सकते हो। तो breakeven point या ब्रेक इवन सेल्स क्या होता है? वो जगह जहां पे, जहां पे breakeven point का मतलब होता है, breakeven point का मतलब होता है जहां पे हमारा सेल्स, जहां पे हमारा सेल्स इज इक्वल टू और सॉरी टोटल कॉस्ट हो जाए। ब्रेक इवन क्या होता है पॉइंट? जहां पे sales is equal to TC हो जाए। मतलब सर ये दोनों अगर आप देखो तो ये क्या है, टीसी है और ये क्या है, सेल्स है। तो जहां पे सेल्स इज इक्वल टू क्या हो जाए, टीसी हो जाए, तो उसे क्या बोलेंगे, breakeven point बोलेंगे। तो इसको ग्राफिकल फॉर्म में भी इसमें आएगा, चैप्टर ग्राफ भी आएगा, तो हम ग्राफिकल में जैसे क्वेश्चन में बढ़ेंगे तो उसकी बात करेंगे। अच्छा सर, यानी जहां पे हमें कोई प्रॉफिट कोई लॉस ना हो उसे ही breakeven point बोलते हैं। जी हाँ, उसी को breakeven point बोलते हैं। इसका फॉर्मूला हमें परसेंटेज, लेकिन एग्जामिनर बोलेगा भैया ये तो पता है तुम्हें, लेकिन आप इसको breakeven point, हम आपको अगर ऐसी बातें दे दें तो आप तो फट से बता दोगे, हम आपको दूसरे तरीके से breakeven point पूछेंगे, उसका फॉर्मूला बताइए। तो यहाँ पे breakeven point कैसे निकालेंगे, ब्रेक, अरे बी को ई लिख दिया पहले सर, breakeven point एक तरीके से इसमें एक दो फॉर्मूले और है, बस खत्म ही हो जाएगा ये, लेकिन चैप्टर में काफी सारी प्रैक्टिस करना पड़ेगा। Break even point is equal to fix cost divided by PVR, profit का रेशो और फिक्स कॉस्ट, यानी सॉरी फिक्स कॉस्ट का रेशो और फिक्स कॉस्ट इनटू में हंड्रेड। दूसरा सर क्या हो सकता है breakeven point, एक और फॉर्मूला है इसका, break even point is equal to fix cost divided by CPU. CPU क्या था, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। अगर आप ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे तो इससे जो हमारा सेल्स आएगा, हमें breakeven point का मतलब वो सेल बताइए जहां पे प्रॉफिट लॉस नहीं होता, तो इससे जो सेल्स आएगा ये रुपीस के टर्म्स में आएगा, और जो इससे हम सेल्स निकालेंगे वो यूनिट के टर्म्स में निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, यूनिट के टर्म्स में। तो सर फिक्स कॉस्ट तो पता ही चल गया कैसे, और पीवीआर भी हम सीख ही रहे थे। सीपीयू कैसे निकलता है, सीपीयू होता है सेल्स पर यूनिट माइनस में वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट। तो ये वाला पॉइंट्स जो निकलेगा वो यूनिट में निकलेगा और ऊपर वाला जो पॉइंट निकलेगा वो इन टर्म्स ऑफ अमाउंट। अगर आपसे बोलता है ब्रेक इवन सेल्स निकालो तो आप ये वाला फॉर्मूला लगा के सेल्स बता सकते हो। Breakeven point बताओ तो पॉइंट में ये वाला फॉर्मूला लग जाता है। ऐसा कहीं लिखा नहीं है, लेकिन ज्यादातर क्वेश्चन में ये माना गया है कि इस तरीके से हमें करना है। तो breakeven point कोई भी जो भी आपके सामने पड़ा हुआ हो उसके हिसाब से आप कर सकते हो इजीली। और अगर मैं ब्रेक इवन इसके अंदर अगर मैं पूछूं breakeven point के साथ साथ आप in the terms of amount भी बताओ। इस वाले सवाल में अगर मैं बोलूं कि भैया यूनिट में बता दिया, आप अमाउंट में बताओ, तो मैं कैसे बताऊंगा, सेल्स यूनिट। तो मैं बोलूंगा sales is equal to break even point और इनटू में सेलिंग प्राइस, एसपी बोल रहा हूं, इनटू में सेलिंग प्राइस जो भी यूनिट का होगा। हम आइए चलिए प्रैक्टिकल करेंगे तो समझ में आएगा। सिंपल से दो फॉर्मूले ही हैं हमारे सामने जो गिवन है, break even point FC divided by PVR और FC divided by CPU into में हंड्रेड, यहाँ इनटू में हंड्रेड नहीं आएगा यहाँ पे क्योंकि पर यूनिट है, ठीक है। चलिए सर सेकंड वाले फॉर्मूले में breakeven point कर एफसी पर यूनिट में लेनी है। एफसी नहीं, एफसी टोटल ही रहेगा, ये यूनिट में नहीं रहेगा। एफसी ये ऑलवेज टोटल रहेगा। एक दो फॉर्मूले और हैं इसके जो कि हम आगे चल के सीखेंगे। एफसी हमेशा ये टोटल रहेगा और यहाँ पे भी ये एफसी क्या है सर, टोटल ही है।
चलिए देखते हैं सवाल कुछ, जैसा अगला सवाल हमने एक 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 यहाँ पे छोड़ दिया था, इसको हम अभी देखते हैं। पहले breakeven point पे हमारा सारा का सारा फोकस्ड है तो इसको कर लेते हैं। ओ my god, D D D point, बड़े सारे पॉइंट आ गए यहाँ। तो हम इसमें अभी जो जो कर सकेंगे वो करेंगे। कहता है फॉलोइंग इंफॉर्मेशन, आपको सेल्स दे दिया, वेरिएबल कॉस्ट दे दिया, फिक्स कॉस्ट दे दिया, calculate break even point. Okay, तो breakeven point होता है भैया, कंट्रीब्यूशन लिख रहा हूं, क्या होता है, fix cost divided by PVR into में हंड्रेड। ओके, तो सर पीवीआर नहीं पता, तो पीवीआर क्या होता है भैया? पीवीआर होता है हमारा contribution divided by sales into में हंड्रेड। तो सबसे पहले आपको पीवीआर निकालना पड़ेगा इसके लिए। तो पीवीआर इज इक्वल टू, आपको क्या वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है, सेल्स दे रखा है, तो अब कंट्रीब्यूशन निकालना पड़ेगा। तो contribution is equal to variable cost sales, तो दो लाख और माइनस में एक लाख बीस हजार, तो कितने आ गए सर, ये आ गया अस्सी हजार। तो अस्सी हजार कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय सेल्स दो लाख इंटू में हंड्रेड। तो देखते हैं क्या कंट्रीब्यूशन का रेशियो बनता है। अस्सी हजार डिवाइडेड बाय दो लाख इंटू में हंड्रेड, फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट। ठीक है सर, अब breakeven point तो आराम से निकल सकता है। जी हाँ, अब निकल सकता है, पॉइंट नंबर वन ही कर रहे हैं अभी हम। Break even point is equal to, मैंने बोला फिक्स कॉस्ट, तो फिक्स कॉस्ट तो सवाल में ही है सर तीस हजार डिवाइडेड बाय पीवीआर। अगर पीवीआर यहाँ पे आप फोर्टी रखते हो तो इनटू में हंड्रेड करना, अगर आप यहाँ पे फोर्टी रखते हो तो इनटू में क्या कर देना हंड्रेड। इसके अलावा आप ऐसे भी निकाल सकते हो कि तीस हजार, अगर फोर्टी नहीं रखते, हंड्रेड नहीं करना चाहते तो फोर्टी परसेंट होता है जीरो पॉइंट फोर, इंटू में मत करना, तो दोनों में आंसर सेम ही आएगा, डिवाइडेड बाय फोर्टी इंटू में हंड्रेड, दैट इज आ गया पिछहत्तर हजार। यहाँ पे आंसर आ गया सेवेंटी फाइव के, और यहाँ पे भी आंसर आएगा सेवेंटी फाइव के। तो पहले का आंसर निकाल लिया हमने, पहले का आंसर डन हो गया जो इसने पूछा था break even point. Break even point आगे के अभी हम नहीं कर सकते क्योंकि इसमें हमें कॉन्सेप्ट समझना है। सेलिंग प्राइस रिड्यूस का मतलब क्या होता है, वेरिएबल कॉस्ट रिड्यूस का मतलब क्या होता है, और सेल्स का रिड्यूस का मतलब क्या होता है। देखते हैं break even point, cost increase. चलो हम यहाँ पे सेलिंग प्राइस की बात कर रहे हैं ना, दूसरा भी कर ही लेते हैं, कर सकते हैं दूसरा भी। तो हम सेकंड क्या कहता है, breakeven point बताइए, अगर सेलिंग प्राइस कम हो जाए, कितना कम हो जाए, दस परसेंट से कम हो जाए, सेलिंग प्राइस कम हो जाए, यानी हमारा जो सेल्स है वो दस परसेंट से कम हो जाए। हम इसके ऊपर आगे भी और डिस्कस करेंगे। तो कोई बच्चा बताएगा point number two, point number two के लिए जो सेल्स होगा वो कितना होगा? सर दस परसेंट कम करना है तो पॉइंट नंबर टू बीस हजार कम कर दो तो बचेगा कितना, एक अस्सी। पॉइंट नंबर टू के लिए सेल्स कितना आया, एक अस्सी। पॉइंट नंबर थ्री के लिए अभी देख लेंगे सेल्स, तो पॉइंट नंबर टू में हमें सेल्स भी पता है, तो सेल्स अगर चेंज हो गया तो भैया यहाँ कंट्रीब्यूशन भी चेंज होगा, और जब कंट्रीब्यूशन चेंज होगा तो पीवीआर भी चेंज हो जाएगा। तो again break even point formula लिख नहीं रहा क्योंकि हमने लिख रखा है, तो हम पहले निकाल लेते हैं कंट्रीब्यूशन। तो कंट्रीब्यूशन क्या होगा हमारा, सेल्स कितना है वन एट्टी और माइनस में वन ट्वेंटी, दैट इज आपका आ गया सिक्सटी थाउजेंड। और अगर ये सिक्सटी थाउजेंड आ गया है तो आगे चलते हैं पीवीआर निकालने। PVR is equal to sixty thousand divided by one twenty into में हंड्रेड, वन ट्वेंटी या one six, one eighty, one eighty, तो कितने परसेंट निकल के आए सर, साठ हजार divided by one eighty into hundred, thirty three point three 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 percent, thirty three point three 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 on चलता रहेगा ये, थोड़ा साइज रिड्यूस करा जाए, ठीक है। अगर आप breakeven point निकालोगे, breakeven point तो क्या आएगा सर, फिक्स कॉस्ट पहले से पता है दैट इज तीस हजार और डिवाइडेड बाय जीरो पॉइंट आप three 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 last तक कर लेना, तीस हजार पॉइंट एक दो तीन, मैं देखो कैलकुलेटर में एकदम लास्ट तक ले जा रहा हूँ ताकि अमाउंट ठीक आ जाए। तो नब्बे हजार आ गया हमारा, ये, ये आ गया नब्बे हजार, ठीक है। इसको अगर आप थ्री तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री करना चाहते हो तो इंटू हंड्रेड भी लगा देना। अमित ने जवाब भी दे दिया। चलो सर पॉइंट टू भी हो गया, पॉइंट थ्री की बात करते हैं, इधर ही कर लेते हैं पॉइंट थ्री कैसे न कैसे एडजस्ट। कहता है कि भैया अगर वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज बाय दस परसेंट तो जो पॉइंट नंबर थ्री के लिए वेरिएबल कॉस्ट होगा वो वीसी कितना होगा सर, वो वीसी दस परसेंट से बढ़ाना होगा। इंक्रीज का मतलब बढ़ाना होगा, तो बढ़ाएं कैसे, एक लाख बीस हजार इंटू में टेन परसेंट, तो एक लाख बत्तीस हजार। Sir variable cost change, again सारी बातें चेंज, अगर अगेन फिर से सारी बातें चेंज, तो क्या क्या चेंज होगा सर, कंट्रीब्यूशन चेंज। कंट्रीब्यूशन मैं इसको ना पूरा ना एक तरीके से एडजस्ट कर दूं ताकि आपको दिक्कत ना हो, हर क्वेश्चंस पे ऐसे बना देते हैं ताकि आपको पता हो फर्स्ट का आंसर सेकंड का आंसर मिक्सअप ना हो, बस मैं ये चाह रहा हूँ। कलर चेंज भी कर देते हैं। कंट्रीब्यूशन इज इक्वल टू क्या होगा, सेल्स माइनस में वीसी। अब सेल्स आपको स्टार्टिंग वाला ही लेना है, दो लाख माइनस में वीसी क्या आ गया आपका one thirty two, one thirty two, तो दो लाख माइनस में one thirty two, that is sixty eight.
अगर ये आ गया तो पीवीआर, पीवीआर क्या आएगा हमारा 68 डिवाइडेड बाय 2 लाख इंटू में 100, यानी कंट्रीब्यूशन वाला फॉर्मूला लगा दिया ना, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय, तो डिवाइडेड बाय 2 लाख इंटू हंड्रेड, चौंतीस परसेंट, थर्टी फोर परसेंट। अगर ये थर्टी फोर परसेंट है तो हमारा breakeven point क्या होगा, और स्मॉल करना पड़ेगा मुझे, तो breakeven point क्या होगा sir, break even point, break even point होगा sir FC divided by PVR. तो एफसी क्या है सर, एफसी हमारा थर्टी थाउजेंड है और पीवीआर है जो कि जीरो पॉइंट थ्री फोर है, तो ये भी, ये आ गया हमारा आंसर eight eight two three five. ये आ गया हमारा क्या, breakeven point. अगला कहता है न्यू breakeven point निकालिए अगर fix cost increase by ten percent. ओहो, फिक्स कॉस्ट क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए टेन परसेंट से, तो मैं इसको यहां ले लेता हूं। ये है हमारा पॉइंट नंबर थ्री, तो दिख जाएगा आपको। Point number four D part, तो न्यू breakeven point बताना है, फिक्स कॉस्ट इंक्रीज हो जाए तो फिक्स कॉस्ट अगर हम इंक्रीज करेंगे तो पॉइंट नंबर फोर के लिए अगर हम फिक्स कॉस्ट इंक्रीज कर दें दस परसेंट से तो ये हो जाएगा तैंतीस हजार रुपये, दस परसेंट तीस हजार का तीन जोड़ दिया हमने। तो यहाँ पे अगर फिक्स कॉस्ट बढ़ गया तो पीवीआर में तो कोई चेंज नहीं होगा। पीवीआर क्या रहेगा, पीवीआर हमने नॉर्मली निकाला ही है, जो ये वाला आपने पीवीआर फोर्टी रखा है यही होगा, क्योंकि कैसे सर, अस्सी हजार रुपये आपका ये होगा, दो लाख रुपए आपका ये होगा, इनटू में आप हंड्रेड करेंगे और आपका जवाब फोर्टी परसेंट हो जाएगा, बिल्कुल सही। तो सर breakeven point क्या होगा सर, breakeven point होगा आपका कैसे, फिक्स कॉस्ट कितने हैं अब थर्टी थ्री थाउजेंड लो और पीवीआर लो zero point four, thirty three thousand divided by point four, ये आ गया eighty two five hundred, eighty two five hundred. तो सभी केसेस के अंदर हमने break even thirty two eighty eight, है ठीक है, सभी केस में हमने breakeven point निकाल दिया। पहले बताइए इस सवाल में किसी बच्चे को डाउट, इस क्वेश्चन में किसी स्टूडेंट को डाउट? फिर एक पीछे क्वेश्चन मार्क लगाया था, वो भी मैं आपको वो होमवर्क में दे दूंगा मैं आपको। किसी स्टूडेंट को डाउट? नो, अमित का कहना है नहीं, यहां तक सभी स्टूडेंट को समझ में आ गया है। चलिए आइए, अब एक क्वेश्चन पीछे छोड़ रखा था, कौन सा सर, ये इसको क्यों छोड़ा, क्योंकि यहाँ कंट्रीब्यूशन दे रखा है सात रुपए और यूनिट और प्रॉफिट दे रखा है तीस हजार और breakeven point दे रखा है। क्या पूछा है सवाल में, कैलकुलेट कंट्रीब्यूशन, रुपीस में बताना है भैया, कंट्रीब्यूशन रुपीस में। तो breakeven point का फॉर्मूला लगाओ यहाँ पे, break even point is equal to fix cost, और अगर पर यूनिट दे रखा है तो सीपीयू कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। तो ब्रेक इवन आपको पता है कि दो हजार है, फिक्स कॉस्ट सवाल में पता है तीन हजार है, और सीपीयू दे रखा है कितना आपको सात, सब कुछ पता है, तो बचा क्या, सीपीयू सात, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट सात, break even point दो हज़ार यूनिट है। चलो तो ये क्या आएगा हमारा? चौदह हज़ार, आज फोर्टीन थाउजेंड। नहीं नहीं नहीं, कुछ तो मिसिंग होना चाहिए, सब बता देगा तो बात कैसे बनेगा। कंट्रीब्यूशन पर यूनिट दे रखा है, प्रॉफिट दे रखा है, break even point दे रखा है। पूछा क्या है भैया, ये सवाल तो ऐसे ही पता नहीं क्या बन गया, पहले ही दे रखा था कंट्रीब्यूशन और हर किसी में कंट्रीब्यूशन बताना था तो कंट्रीब्यूशन पहले से ही है। अगर ये यूनिट के टर्म्स में पूछना चाह रहा है तो कंट्रीब्यूशन निकालने का बेसिक सा फॉर्मूला हो जाएगा कि हम break even point में क्या करें, सीपीयू को मल्टीप्लाई कर दें, break even point में सीपीयू को मल्टीप्लाई कर दें। फिक्स कॉस्ट तो यहाँ पे है ही नहीं, मैंने कैसे ले लिया था फिक्स कॉस्ट, प्रॉफिट दे रखा है, प्रॉफिट दे रखा है। चलो हाँ होगा ये क्वेश्चन, गलत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे फिक्स कॉस्ट दे नहीं दे रखा, तो ये दे रखा है कितना हमें दो हज़ार। फिक्स कॉस्ट नहीं पता तो एफसी रख दो, और सीपीयू दे रखा है सात रख दो, तो एफसी निकल गया, एफसी कितना निकल गया चौदह हज़ार, एफसी निकल गया चौदह हज़ार। तो कंट्रीब्यूशन क्या होता है, कंट्रीब्यूशन का फॉर्मूला लग जाएगा एफसी प्लस में प्रॉफिट। तो एफसी हमारा चौदह हज़ार और प्लस में प्रॉफिट कितना दे रखा है सवाल में तीन हज़ार, तो तीन हज़ार, तो कितने हो गए सर ये सत्रह हज़ार। तो इसका आंसर आ गया सेवनटीन थाउजेंड। थोड़ा सा घुमा फिरा के दिया था, इसका आंसर आ गया सेवनटीन। बच्चों ने बता भी दिया, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो जाता हूँ, देखते हो फॉर्मूला इधर उधर लगा के इधर उधर करके कंफ्यूजन होता है। जब मुझे हो गया बट ऑब्वियस है आपको भी होगा, लेकिन प्रैक्टिस करते करते ये सब दूर हो जाएगा आपका। सत्रह हजार बच्चों ने जवाब दे दिया। सभी स्टूडेंट को सब कुछ एकदम क्लियर, सभी बच्चों को क्लियर एकदम, फटाफट से बताइए सभी स्टूडेंट को क्लियर है? यस सर। आज हमने क्या करा एक बार बता दें, हमने आज करा सर कुछ फॉर्मूले जिसमें हमें कंट्रीब्यूशन सीखा, पीवीआर सीखा और break even point सीखा, और इसके कुछ हमने सवाल देखे। इस सवाल को भी हमने सॉल्व कर लिया। अभी मैं फिलहाल पहली क्लास है तो ज्यादा होमवर्क नहीं दूंगा, लेकिन दूंगा तो जरूर। नहीं अभी नहीं देते, कोई नहीं देते, अभी इसी को रिवाइज करिएगा। तो बस इतना ही करना है। तो आज की क्लास को यहीं पे खत्म करते हैं। नोटिंग के लिए आपको कल सवेरे तक पीडीएफ मिल जाएगा, वीडियो आपको आधे से पौने घंटे में लाइव सेक्शन में आ जाएगा, जहां पे आप पॉज करके नोटिंग कर सकते हो। कल का वेट ना करें, वो मैं इसलिए पीडीएफ डाल देता हूं ताकि बाद में बच्चे जो लेट होते हैं उनको मिल जाए। तो आप अभी आधे घंटे के बाद अपलोड हो जाएगा ये वीडियो लाइव सेक्शन में, आप वहां से कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। पीडीएफ कल सवेरे दस बजे तक मिलेगा आपको, ठीक है, क्योंकि कल सुबह आते हैं सभी और उसके बाद मैं फटाफट से अपलोड करा दूंगा। तो वेरी वेरी गुड नाइट, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जो बच्चे अभी तक नहीं ज्वाइन कर रहे हैं तो मैं सभी बच्चों को बोलूंगा भाई साहब ज्वाइन कर लो, फीस तो वही रहने वाली है, लेकिन सिलेबस आगे बढ़ जाना है जिसमें आपका नुकसान हो जाता है। तो आप फटाफट से बात कर, कर लो, सभी बच्चों को बता दो। बिजनेस इकोनॉमिक्स के थोड़े से सर के आप प्रॉब्लम चल रही है फैमिली में, कोई हॉस्पिटलाइज है तो इस वजह से नहीं स्टार्ट हो पाई है, लेकिन हाँ मेक श्योर फ्राइडे से सारी शेड्यूल हो जाएगी, इकोनॉमिक्स का हो चाहे स्टैट्स का हो चाहे मैथ्स का हो चाहे और भी अदर सब्जेक्ट्स, ठीक है। तो वेरी वेरी गुड नाइट, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।